Very good evening all of you. मैं स्वागत करता हूं आप सभी का civil academy के यूट्यूब चैनल पर। My self Abhishek Sharma, मैं civil academy का chairman हूं और ये क्लास जो है ये क्लास स्पेशल क्लास है। जस्ट ये क्लास स्पेशल क्लास है, uh, आप लोगों की प्रैक्टिस का सेशन है आज World Geography का। बढ़िया से आसान आसान क्वेश्चन है, आप आराम से कर लोगे, लेकिन हाँ रिवीजन के लिए बहुत ज़रूरी है कि इन क्वेश्चंस को रिवीज रिवाइज करते रहना चाहिए। तो आज कुछ क्वेश्चंस World Geography के रिवाइज करा रहा हूँ। थोड़ा सा आपका कितना मैप अब आपको याद है वो भी देखिए, या कितना मैप की आपको जानकारी है वर्ल्ड के मैप की। तो ये आज का सेशन में मैप बेस्ड क्वेश्चंस काफ़ी सारे हैं। आपको एग्जाम में मैप मिलता नहीं है, दिमाग में आपके मैप होना चाहिए, उसके बेसिस पर आप क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। तो चलिए मज़ेदार वर्ल्ड World Geography के आज क्वेश्चंस करते हैं। थोड़ा माफ़ी चाहूँगा कि थोड़ा सा लेट हो गया, एक्चुअली मेरा नेट की कनेक्टिविटी थोड़ी सी इशू कर रही थी तो मैं क्लास को कनेक्ट नहीं कर पा रहा था। फिलहाल अब ए, मुझे नेट स्पीड एकदम परफेक्ट दिख रही है, तो अभी क्लास स्मूथली चलेगी। आप एक काम करिए, जरा ग्रुप के अंदर ये बच्चों को मैसेज भेज दीजिए क्लास स्टार्ट हो गई है, आ जाओ। थोड़ा लेट हो गया तो बेचारे चले गए होंगे, बहुत जल्दी थक जाते हैं। तो चलो क्लास को शुरू करते हैं। एक मिनट बस, मैं चैट बॉक्स को ऑन कर लूँ, जस्ट ए मिनट, एक मिनट रुकिएगा बस, चैट बॉक्स ऑन कर लूँ, आपके आंसर्स देख लूँ ना जल्दी से। चलिए ठीक है, चलो फिर रेडी हो जाओ, देखते हैं आज कैसा करते हो आप लोग। जो भी क्लास में रुके, जो चले गए वो चले गए, कोई ऐसी बात नहीं है। जिसको ज्ञान की तलब होगी वो वेट करेगा, नहीं तो कोई बात नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। आवाज़ वगैरह तो क्लियर आ रही है ना? Chhavi good evening, Raju good evening, Sanjeev, Nikita, Shikhar, Isha, Dora Dora, Srishti, Gaurav, Ram Kumar, ठीक है, रेडी, thank you. चलिए चलो शुरू करते हैं क्लास को। मज़ेदार क्वेश्चन है आज बहुत, आज तो मज़ा आने वाला है क्लास में। चलो सीधे क्वेश्चंस पर चलते हैं, बाकी बाकी से बाद में करेंगे, पहले एक दो क्वेश्चंस कर लेते हैं। The largest bay in the world, दुनिया की सबसे बड़ी खाड़ी, दुनिया की सबसे बड़ी बे कौन सी है दुनिया में? Thank you Rudrakshi, thank you.
नमस्ते, वंदे। हाँ, दुनिया की सबसे बड़ी बे कौन सी है? जल्दी से आंसर दो चैट बॉक्स के अंदर। इनमें से Bay of Biscay, Hudson Bay, Bothnian Bay या Bohai Sea. Largest bay in the world, largest bay in the world. जल्दी से क्या आंसर आ रहा है सबका? Largest bay in the world, दुनिया की सबसे बड़ी खाड़ी, दुनिया की सबसे बड़ी खाड़ी। जल्दी से, आसान से क्वेश्चन है, पहले सात आठ क्वेश्चंस में जितनी ऑक्सीजन भर सकते हो भर लो, आगे काम आएगी। ऑक्सीजन भर लो, आगे काम आएगी। आज की क्लास में वैसे मैं एक तुम्हें अपना टेस्ट दे रहा हूं कि अगर आप ट्वेंटी क्वेश्चंस कराऊंगा तो ट्वेंटी में से अगर, अ, सिक्सटीन प्लस क्वेश्चन कर पा रहे हो तो इट मीन्स आपकी प्रिपरेशन ठीक है। सोलह से ज़्यादा क्वेश्चन कर पा रहे हो, सोलह से कम नहीं होने चाहिए, सोलह से ज़्यादा क्वेश्चन होने चाहिए। तीन ही, तीन से चार क्वेश्चन ही गलत करने की गुंजाइश है आज की क्लास में। आसान है क्वेश्चन क्योंकि। चलिए first, yes Nikita, uh, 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 Nikita current affairs की क्लास जो है अलग अलग फैकल्टीज ने काम बांट रखा है। मैं एम, सब्जेक्ट्स के MCQs की प्रैक्टिस करा रहा हूँ। सीमा मैम करंट अफेयर की क्लास डेली, हर अल्टरनेट डे लेती हैं। कल उनकी करंट अफेयर की क्लास हुई थी, आज मेरी क्लास है, कल फिर अ, सीमा मैम की करंट अफेयर्स की क्लास होगी। तो एक दिन छोड़ करके करंट अफेयर्स की क्लास होती है, तो आप उनकी क्लास अटेंड कर सकते हो। ठीक है, चलिए क्लियर कर लो फिर। Hudson Bay is the right answer. Yes, Hudson Bay कहां पर है? कनाडा के अंदर। कनाडा के अंदर अगर आप देखो तो कनाडा में हडसन बे आपको दिखाई देगी, ये रही कनाडा के अंदर है हडसन की खाड़ी। हडसन बे दुनिया की सबसे बड़ी खाड़ी है, दुनिया की सबसे बड़ी बे है। ठीक है, कनाडा के अंदर हडसन बे आपको दिख जाएगी, दुनिया की सबसे बड़ी खाड़ी। याद रखना, मैप के साथ आपको लोकेशन दिमाग में याद भी रहेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन का आंसर दो। Biggest state in the USA, area wise मैं बात कर रहा हूं। Biggest state in USA area wise, biggest state in USA area wise, क्षेत्रफल के आधार पर यूएसए का सबसे बड़ा स्टेट, क्षेत्रफल के आधार पर यूएसए का सबसे बड़ा स्टेट, क्षेत्रफल के आधार पर यूएसए का सबसे बड़ा स्टेट। कल शाम को साढ़े पांच बजे सीमा मैम की करंट अफेयर की क्लास है। आज मेरी क्लास है, कल सीमा मैम की क्लास है करंट अफेयर्स की।
हम्म, तो क्या आंसर आ रहा है सब लोगों का? देखो मैंने कहा ना शुरू के सात आठ क्वेश्चन ऑक्सीजन भरने वाले क्वेश्चन दे रहा हूं। Yes, A is the right answer, Alaska is the right answer. Alaska USA का सबसे बड़ा स्टेट है, अलास्का यूएसए का सबसे बड़ा स्टेट है। ये जो दिख रहा है आपको ये अलास्का ही है। यूएसए आपको मेनलैंड अलग दिख जाएगा, बीच में कनाडा दिखेगा और ये अलास्का है जो कि एरिया वाइज यूएसए का सबसे बड़ा स्टेट है। Good evening Sreesanth, good evening. हम्म, ठीक है, क्लियर, ध्यान रखना, ऐसे ही याद हो जाएगा, फिगर देख देख करके याद हो जाएगा। तो Alaska is the biggest state of USA area wise, ध्यान रखना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला question, the highest mountain in North America is part of which mountain range? North America की सबसे ऊंची चोटी से पीक समझ लो, पीक समझ लो, पीक ही लिख दो इसको माउंटेन की जगह। नॉर्थ अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी किस माउंटेन में है? नॉर्थ अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी किस माउंटेन में है? हाईएस्ट माउंटेन, हाईएस्ट पीक कर लो माउंटेन की जगह इसको, चोटी। Highest peak in North America is part of which mountain range? North America, उत्तरी अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी किस माउंटेन रेंज में है? सिएरा नवादा में, रॉकी माउंटेन्स में, एपलेशियन माउंटेन्स में या अलास्का रेंज में? आंसर बताइए। ठीक है, सभी का आंसर बी आ रहा है। देखो आ, मुझे नाम भी बता दो जल्दी, चैट बॉक्स में नाम बता दो हाईएस्ट पीक का नाम। नॉर्थ अमेरिका की हाईएस्ट पीक का नाम जल्दी से चैट बॉक्स में लिखो। नॉर्थ अमेरिका की हाईएस्ट पीक का नाम चैट बॉक्स में लिखो। Good evening Prachi, good evening. हाँ नहीं आया नाम, जल्दी से नाम, मैं वेट कर रहा हूं नाम का, हाईएस्ट पीक का नाम। आरती माउंट मैकेनली है, डेनाली भी यहाँ उसका एक नाम है, बिल्कुल। अब अगर देखो माउंट मैकेनली है ना, तो बच्चों सीधी सी बात है, आ, राजू ने आंसर डी दिया है, बाकी सबका आंसर मुझे जो है बी ही दिखाई दे रहा है। सिर्फ राजू का डी है और बाकी सबका बी है। इसका आंसर होगा डी अलास्का रेंज। जरा चेक करो, आंसर होगा डी अलास्का रेंज। देखो माउंट मैकेनली, रॉकीज ऐसे आ रही है, ये बात है कि ऐसे रॉकीज आ रही हैं, बट यहां पर अलास्का रेंज है और अलास्का रेंज के अंदर माउंट मैकेनली है, अलास्का रेंज के अंदर माउंट मैकेनली है। तो Mount McKinley is the highest peak of North America, but it is situated in Alaska ranges, not the Rockies mountains. ये रॉकीज का पार्ट नहीं है, ये अलास्का रेंज का पार्ट है। रॉकीज का पार्ट नहीं है, अलास्का रेंज का पार्ट है।
ठीक है, तो आंसर होगा अलास्का रेंज, ध्यान रख लेना। तो highest peak of North America है Mount McKinley and it is a part of Alaska range. ठीक है, ध्यान रखना। Next question, capital of Bahamas, Bahamas की कैपिटल का नाम, बहामास की कैपिटल का नाम। अगला क्वेश्चन, ऑक्सीजन में तुम पूरी क्लास में लगभग सभी ने एक ऑक्सीजन का सिलेंडर जोड़ दिया है, समझे? थर्ड क्वेश्चन पे कैपिटल ऑफ बहामास, बहामास की राजधानी। विपुल नमस्ते, बहामास की राजधानी क्या है जल्दी से बताओ। जो भी आंसर दे रहे हैं नसाउ, वो सही आंसर दे रहे हैं, Nassau is the right answer. आपको कैपिटल सारी कंट्रीज की याद होनी चाहिए, so Nassau is the right answer, yes. अगला क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Largest lake in North America, उत्तरी अमेरिका की सबसे बड़ी झील। Largest lake in North America, उत्तरी अमेरिका की सबसे बड़ी झील। Lake Michigan, Lake Huron, Lake Superior, Great Bear Lake. उत्तरी अमेरिका की सबसे बड़ी झील, उत्तरी अमेरिका की सबसे बड़ी झील, largest lake in North America. Yes, ये ऑक्सीजन वाला क्वेश्चन है, आसान सा। Lake Superior is the right answer. Lake Superior Canada और अमेरिका के बॉर्डर पर है। पाँच लेक्स हैं जिन्हें ग्रेट लेक्स बोलते हैं, जिनमें से चार लेक कनाडा और अम-, और जो है, अम, यूएसए के बीच में शेयर होती हैं। इनमें से लेक सुपीरियर जो है ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। Largest lake of the world नहीं है, वर्ल्ड की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। स्वच्छ पानी, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है दुनिया की लेक सुपीरियर। और लेक सुपीरियर सिचुएटेड है, आ, और तो नॉर्थ अमेरिका की भी यही होगी, मैं कह रहा हूँ वर्ल्ड की यही है। नॉर्थ अमेरिका में ये सबसे बड़ी झील यही है, नॉर्थ अमेरिका की सबसे बड़ी झील भी यही है, लेक सुपीरियर। तो C is the right answer, Lake Superior. Next question, land area में सेकंड रैंक पर कौन सी कंट्री आती है? आसान सा क्वेश्चन है बहुत। लैंड एरिया में सेकंड रैंक पर कौन सी कंट्री आती है? लैंड एरिया की टर्म्स में सेकंड रैंक पर कौन सी कंट्री आती है? मैंने आपको एरिया वाइज टॉप टेन कंट्रीज याद कराई हैं। लैंड एरिया में वर्ल्ड की सेकंड रैंक पर कौन सी कंट्री आती है? जल्दी से आंसर दो, सिक्स क्वेश्चन का आंसर।
सभी का आंसर सी आ रहा है। C is the right answer, yes C is the right answer, बिल्कुल कनाडा सबसे बड़ा देश एरिया वाइज रशिया और दूसरे नंबर पर कनाडा। सेवन क्वेश्चन का आंसर दो, इस क्वेश्चन का आंसर दो। The river situated along the border between the USA and Mexico, USA और मैक्सिको के बॉर्डर पर बहने वाली नदी, यूएसए और मैक्सिको के बॉर्डर पर बहने वाली नदी, उनकी सीमा पर बहने वाली नदी, Amazon, Colorado, Mississippi, Rio Grande. USA और मैक्सिको के बॉर्डर पर, सीमा पर बहने वाली नदी, Amazon, Colorado, Mississippi, Rio Grande. Seventh का आंसर शिखर का आ रहा है बी, सृष्टि का आ रहा है सी, डोरा डोरा का सी, रुद्राक्षी का डी, यामिनी का डी, छवि का डी, ईशा का बी, राजू का डी। तो बी सी डी तीन तीन ऑप्शन क्लास में आ रहे हैं बच्चों। The right answer is Rio Grande. अब ये क्वेश्चन गलत होना नहीं चाहिए, मतलब ये इतना टफ क्वेश्चन भी नहीं था। रियो ग्रैंडी नदी मैक्सिको और यूएसए के बॉर्डर पर बहती है। ये देखिए, ये रेड वाली मैं बहा रहा हूं, ये रही, ये है रियो ग्रैंडी रिवर, आप देखो ये लिखा नाम रियो ग्रैंडी रिवर, और ये है मैक्सिको, और ये यहां से ये बॉर्डर अगर मैं ब्लू वाला ग्रीन से अगर मैं मार्क करूं तो दिस इज द बॉर्डर, इस बॉर्डर पर रियो ग्रैंडी रिवर बहती है। तो रियो ग्रैंडी रिवर जो है वो बहती है मैक्सिको और यूएसए के बॉर्डर पर, बॉर्डर बनाती है, दोनों कंट्रीज का बॉर्डर बनाती है, ध्यान रखना, ठीक है। ये क्वेश्चन वैसे गलत नहीं होना चाहिए था। Next question, which country has the longest shore line? किस देश की इसका समुद्र तट रेखा सबसे लंबी है? The country having the longest shore line, किस देश की समुद्र तट रेखा सबसे लंबी है? किस देश की समुद्र तट रेखा सबसे लंबी है? Which country has the longest shoreline? Canada, Russia, United States, Australia. यानी समुद्र तट का किनारा किसका सबसे लंबा है? Canada, Russia, United States, Australia. शीशन का आंसर है डी यानी कि ऑस्ट्रेलिया। यामिनी का आंसर है ए, सृष्टि का आंसर है कनाडा यानी ए, प्राची का डी यानी ऑस्ट्रेलिया, रशा बोला है रुद्राक्षी ने। हम्म, बी रशा, यही चल रहा है। रशा, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया में कंफ्यूजन चल रहा है बच्चों को। सही आंसर होगा बच्चों कनाडा, याद रख लो। सही आंसर होगा कनाडा, याद रख लो ये बात। कनाडा की शोर लाइन सबसे लंबी है। अगर मैं अभी देखो देखो कनाडा जो है ना, अगर आप देखोगे कनाडा में कितने सारा उसका लैंड, उसका कितने सारे लैंड के चारों तरफ वाटर है, कितनी लैंड उसमें आइलैंड्स इतने सारे हैं ना, और उन सब के चारों तरफ वाटर है, तो ये सब उसी का तो पार्ट है और ये उसकी शोर लाइन को बड़ा कर देते हैं। ठीक है, ये उसकी शोर लाइन को बड़ा कर देते हैं। ये सारा समुद्र तट है कनाडा का, ये अंदर उसके इतना समुद्र तट बन गया, ये इतना समुद्र तट बन गया। अब इन सब आइलैंड्स को अगर घुमा दोगे तो इनकी जब इन्हें आप टोटल काउंट करोगे तो ये बहुत लंबा निकलेगा। वैसे भी एरिया वाइज कनाडा दूसरे नंबर पर आता है, तो एरिया वाइज वो दूसरे पर आ रहा है और उसके पास समुद्र, उसके उसके बहुत सारे लैंड एरिया को समुद्र ने चारों तरफ से घेर रखा है, इसलिए उसकी शोर लाइन सबसे लंबी बन जाती है। तो Canada is having the longest shore line in the world, ध्यान रखना, गलती नहीं होनी चाहिए। ठीक है, आसान आसान क्वेश्चन गलत कर रहे हो तुम लोग। रशिया एरिया वाइज सबसे बड़ा देश है, लेकिन समुद्र तट सबसे लंबा कनाडा का है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर दो। Weipa is famous for gold, Weipa सोने के लिए प्रसिद्ध है। Weipa is located on the west coast of Australia, Weipa Australia के पश्चिमी तट पर स्थित है। आंसर बताओ, करेक्ट पूछा है, दोनों स्टेटमेंट में करेक्ट स्टेटमेंट पूछे हैं। हम्म, यहां पर ऑक्सीजन काम आएगी तुम्हारे। Weipa is famous for gold, Weipa सोने के लिए प्रसिद्ध है, और Weipa is located on the west coast of Australia, Weipa Australia के पश्चिमी तट पर स्थित है। रुद्राक्षी का आंसर है डी, नेहा का आंसर है डी, छवि का आंसर है डी, ऋतु का आंसर है डी, सृष्टि का डी, सभी का डी आ रहा है। तो राइट आंसर बिल्कुल सही जवाब दिया तुम लोगों ने, वेल डन। ये वाले क्वेश्चन क्लियर। अच्छा, आसान आसान क्वेश्चन गलत कर देते हो, ऐसे क्वेश्चन ठीक कर दिए। D is the right answer, yes, दोनों स्टेटमेंट गलत हैं, क्योंकि वीपा गोल्ड के लिए फेमस नहीं है, बॉक्साइट के लिए फेमस है।
और दूसरा, वीपा है तो ऑस्ट्रेलिया में, लेकिन ईस्ट कोस्ट की तरफ है, ना कि वेस्ट कोस्ट की तरफ है। अगर हम ऑस्ट्रेलिया के मैप को देखें तो केप यॉर्क पेनिनसुला में यहाँ वीपा है, यहाँ वीपा है जो कि ईस्ट साइड पड़ेगा, ना कि वेस्ट साइड पड़ेगा। ऑस्ट्रेलिया के यहाँ वीपा है जो कि ईस्ट साइड पड़ेगा, ना कि वेस्ट साइड पड़ेगा। तो केप यॉर्क में पड़ता है वीपा और ईस्ट, ईस्टर्न साइड पड़ेगी, वेस्टर्न साइड नहीं पड़ेगी। और ये बॉक्साइट के लिए फेमस है। तो दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन का आंसर बताना। With respect to the commercial seaports of the world consider following pairs. ये कमर्शियल सीपोर्ट है वर्ल्ड के और सामने दे रखे देश। अब ये पूछा है कि करेक्ट मैच कौन सा है, कौन कौन सा करेक्ट मैच है। सीपोर्ट और कंट्री आमने सामने दे रखी है, कौन सा करेक्ट मैच है, आंसर बताओ। आई होप क्लास में मजा आ रहा होगा आप लोगों को। मजा आ रहा है तो सेशन को लाइक तो कर ही दिया होगा आप लोगों ने। मजा आ रहा है तो शेयर नहीं करते तुम लोग। आज तो मेरे पास यूट्यूब का भी मैसेज आया। यूट्यूब ने कहा कि आ, आपका वीडियो शायद आपके जो यूजर्स है वो पसंद नहीं करते हैं क्योंकि वो आपकी वीडियो को शेयर नहीं करते हैं। ये रिपोर्ट आई है आज मेरे पास, आती रहती है यूट्यूब की इंटरनल रिपोर्ट कि आपके यूजर्स आपके वीडियो को शेयर नहीं कर रहे हैं, it means they are not enjoying the video. कुछ ऐसा करिए वो एंजॉय करें। अब वो तरीके हमें आते नहीं जिससे वो एंजॉय करें हमारे वाले, है ना। हाँ, अभी कोई कंट्रोवर्शियल चीज होगी ना तो उसे एकदम से लोग शेयर करके उसको पॉपुलर कर देते हैं, वो शेयर होता है। कुछ गंदगी दिखेगी, कुछ गलत दिखेगा, उसको शेयर मारते हैं इंडिया की जनता। D is the right answer. जो लोग भी आंसर दे रहे हैं डी, वो सही आंसर दे रहे हैं। D is the right answer. तीनों में से कोई सा भी मैच नहीं है। क्यों? जो मॉन्टेवीडियो है, पहली बात मॉन्टेवीडियो अर्जेंटीना में नहीं है, मॉन्टेवीडियो उरुग्वे में है। तो अर्जेंटीना में नहीं है, उरुग्वे में है। उरुग्वे की कैपिटल है मॉन्टेवीडियो। ग्वांगझाऊ चाइना के अंदर है, साउथ कोरिया में नहीं है। तो दोनों स्टेट में ये दोनों ही मैच गलत हो गए। और जो पोर्टलैंड है वो यूएसए के अंदर है, कनाडा के बॉर्डर के पास है, लेकिन यूएसए में है, कनाडा में नहीं पड़ता। तो तीनों ही मैच गलत हैं। आंसर हो जाएगा डी, नन। ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले जल्दी से आज मैंने uh, चलो अगले क्वेश्चन पर बढ़ जाते हैं पहले, फिर बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आइलैंड है और लोकेशन है, आइलैंड और उसकी सी में लोकेशन है, फिर पूछा है करेक्ट मैच कौन सा पेयर है, कौन सा करेक्ट मैच है। आइलैंड है और सी में उसकी लोकेशन है, करेक्ट मैच पूछा है। Paracel island, Hawaii island, Diego Garcia island, location उसके सामने लिखी हुई है। पार्सल की साउथ चाइना सी, हवाई की अटलांटिक ओशन, डिएगो गार्सिया की पैसिफिक ओशन। करेक्ट मैच पूछा है, आंसर दो, इलेवेंथ का आंसर दो। क्या आंसर आ रहा है? B B B B B, सबका बी आ रहा है ना, वन ओनली, केवल पहला वाला करेक्टली मैच्ड है, बिल्कुल सही है। अगर जो भी बी दे रहे हैं, B is the right answer बच्चों। यस, देखो Paracel island South China Sea में है, ये बात सही है, लेकिन हवाई आइलैंड अटलांटिक ओशन में नहीं है, हवाई आइलैंड पैसिफिक ओशन के अंदर है, तो हवाई आइलैंड पैसिफिक ओशन में है, इसलिए गलत हो गया। और Diego Garcia India, Diego Garcia Indian Ocean में है, इंडिया के नीचे डिएगो गार्सिया इंडियन ओशन में है, इसलिए पैसिफिक ओशन में नहीं है, ये भी स्टेटमेंट गलत हो गया। डिएगो गार्सिया आइलैंड जो है इंडियन ओशन में है और हवाई आइलैंड पैसिफिक ओशन में है, पार्सल साउथ चाइना सी में है, बिल्कुल सही, तो B is the right answer. चलो next question, west to east in rivers को अरेंज करो, west to east in rivers को अरेंज करो, यूरोप की रिवर्स है ये, west to east in rivers को अरेंज करो, यूरोप की रिवर्स है, राइन, थेम्स, डैन्यूब और Volga. West to east arrange करो इनको। ट्वेल्थ का आंसर दो जल्दी से।
Just a minute. चलिए, हाँ तो आ, क्या आंसर आ रहा है सब लोगों का? ट्वेल्थ का बी आ रहा है ना, B is the right answer. Yes, B is the right answer, बिल्कुल सही जवाब। देखो सबसे वेस्ट में थेम्स, अगर इनमें देखा जाए सबसे वेस्ट में थेम्स पड़ेगी, क्योंकि थेम्स लंदन से बहती है, यूके से बहती है। यूके के ईस्ट में आएंगे तो आपको राइन रिवर मिल जाएगी जर्मनी में। उसके ईस्ट में आएंगे तो यूरोप में बहुत लंबी रिवर है डैन्यूब रिवर, कई सारे देशों से जाती है, तो डैन्यूब रिवर। और एकदम ईस्ट में बिल्कुल रशिया के और एशिया के बॉर्डर पर, रशिया में यूरोप और एशिया के बॉर्डर के पास आपको रशिया में वोल्गा रिवर मिल जाएगी। तो वेस्ट से ईस्ट चलेंगे तो थेम्स, थेम्स के बाद राइन, राइन के बाद डैन्यूब और डैन्यूब के बाद आपको ईस्ट में वोल्गा नदी दिखाई देगी। So B is the right answer. Volga is the longest river of Europe. Europe की सबसे लंबी नदी वोल्गा नदी है जो कि रशिया में बहती है। B is the right answer. ठीक है, मैंने चैट बॉक्स के अंदर ब्लू कलर का एक लिंक डाल दिया है, उस लिंक से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप में ही सारे नोट्स मिलते हैं, पिछले करंट के नोट्स भी सीमा मैम ने डाल दिए हैं। परसों की जो MCQ की प्रैक्टिस का सेशन था modern history का, वो मैंने डाल दिया था। आज वाली भी ये मैप वाले जो नोट्स हैं ये क्वेश्चंस मैं डाल दूंगा टेलीग्राम ग्रुप पर, वहां से आप सेव कर लेना। ठीक है, थर्टीन क्वेश्चन का आंसर दो, थर्टीन क्वेश्चन का आंसर दो। I hope आज आपने जो है अंकुर सर का सॉन्ग गाना जो है आपने एंजॉय किया होगा। हमने वो भी आज, मैंने कहा था बीच बीच में हम डालते रहेंगे पढ़ाई के साथ थोड़ा सा एंटरटेनमेंट। तो अंकुर सर का आपने सॉन्ग एंजॉय किया होगा सभी ने, I hope सबने देख लिया होगा, बहुत दिल से गाया उन्होंने। और एक बात बताऊं, अंकुर सर ने वो सॉन्ग उससे पहले सुना नहीं था। मैं और अंकुर जो है गंगा के किनारे जा रहे थे, टहल रहे थे, तो मैंने अंकुर से कहा यार कुछ गाना सुना दिया। अंकुर ने कहा सर आप बताओ कौन सा सुनाऊं, तो मैंने उसे ये फरमाइश रख दी, तो मैंने सर कभी सुना ही नहीं है। तो फिर मैंने उसको पहले गाना सुनाया, उसने गाना तभी सुना था पहली बार, और उसके बाद उसने उसको गाया। थोड़ा सा ही गा पाया इसलिए, लेकिन अच्छा गाया है मेरे ख्याल से। तो अगर आपको पसंद आया तो I hope comment section में सर की थोड़ी तारीफ करो, उन्हें भी अच्छा लगेगा अच्छा गा के, है ना। शेयर करो, अच्छा सॉन्ग है। और बहुत सारे, फिर तो अंकुर ने रिदम पकड़ी तो हमने बहुत सारे गाने रिकॉर्ड किए हैं, धीरे धीरे डालूंगा।
चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ अगले क्वेश्चन का आंसर दो मुझे जल्दी से। डिक्रीजिंग साइज में, साइज के डिक्रीजिंग ऑर्डर में इन ओशंस को अरेंज करो। साइज के डिक्रीजिंग ऑर्डर में इन ओशंस को अरेंज करो। आई होप आपने कर दिया। D is the right answer, yes D is the right answer. एक तीन दो चार, D is the right answer, एक तीन दो चार, बिल्कुल सही, ठीक है। यस, पैसिफिक ओशन दुनिया में सबसे बड़ा ओशन है, उसके बाद अटलांटिक ओशन आ जाएगा इसमें, उसके बाद जो है इंडियन ओशन आ जाएगा और फिर आर्कटिक ओशन आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इस क्वेश्चन का आंसर दो। East African Rift Valley, Rift Valley सुना है, अफ्रीका की महान भ्रंश घाटी, Rift Valley in Africa. Africa की रिफ्ट वैली के साथ साथ अगर साउथ से नॉर्थ की तरफ चलेंगे तो कंट्रीज का सीक्वेंस क्या होगा? रिफ्ट वैली में अगर हम साउथ से नॉर्थ की तरफ चलेंगे तो किस सीक्वेंस में हमको कंट्रीज मिलेंगी? रिफ्ट वैली में, अफ्रीका की रिफ्ट वैली में, अफ्रीका की भ्रंश घाटी में साउथ से नॉर्थ की तरफ हम चलेंगे तो हमें कंट्रीज किस सीक्वेंस में मिलेंगी? आंसर बताओ। साउथ से नॉर्थ अगर चलेंगे तो किस सीक्वेंस में कंट्रीज मिलेंगी? तो आंसर आने लगा है, यामिनी का आंसर है सी, दो और तीन, और, अ, सृष्टि का आंसर भी सी है, आरती का आंसर बी है, अ, एक तीन और चार, अच्छा, और उसके बाद रुद्राक्षी का बी, नेहा का बी, ईशा का बी, आदिल का बी, कोमल का सी, तनु का बी, रितु का बी, डोरा डोरा का बी। राइट आंसर बच्चों बी होगा। यामिनी वाला आंसर तुमने गलत किया है, बी होगा राइट आंसर, एक तीन और चार। देखो नाइजीरिया इसलिए नहीं होगा। अब, अब चलो देखो रिफ्ट वैली कहाँ आ रही है। रिफ्ट वैली कुछ इधर से अगर आप देखेंगे ना तो रिफ्ट वैली ये जा रही है। अगर मैं इन कंट्रीज में देखूं, मैं इस रेड वाले कलर से देखो जरा, कुछ रिफ्ट वैली ऐसे जा रही है, देखो, ठीक है, इस तरह से जा रही है, तो अगर आप देखेंगे तो पहले तंजानिया पड़ रहा है, उसके बाद केनिया पड़ रहा है, उसके बाद इथोपिया पड़ रहा है, कुछ ऐसे समझ लो। नाउ अब अगर हम देखें तो तंजानिया, नाइजीरिया नहीं पड़ेगा क्योंकि नाइजीरिया तो यहां पर है कहीं, देखो ये रहा नाइजर, ये रहा नाइजीरिया, नाइजीरिया यहां पर है, तो नाइजीरिया तो वेस्ट में पड़ गया, नाइजीरिया में नहीं पड़ेगा, नाइजीरिया पड़ेगा ही नहीं, लेकिन इथोप तंजानिया, केनिया, इथोपिया पड़ेंगे। यामिनी ऊपर से क्या मतलब है बेटे, रिफ्ट वैली तो बेटा आ, जा रही है एशिया तक, रिफ्ट वैली तो रेड सी को क्रॉस करके एशिया तक भी जा रही है, रिफ्ट वैली तो जो है एशिया तक जा रही है, तो इथोपिया तो फिर भी अफ्रीका में पड़ता है, रिफ्ट वैली तो अफ्रीका को क्रॉस करके एशिया तक जा रही है, इसलिए पॉइंट समझ में आ रहा है। चलो तो इसलिए हम नाइजीरिया को छोड़ देंगे। अब तीन देश बचेंगे, तंजानिया, केनिया, इथोपिया। अब इनका साउथ टू नॉर्थ सीक्वेंस क्या होगा, तो सबसे पहले तंजानिया जाएगा, फिर केनिया जाएगा, फिर इथोपिया जाएगा, एक तीन चार होगा। फाइन, चलो इसीलिए तो प्रैक्टिस करा रहा हूं क्योंकि याद नहीं रहता, मेरे बच्चे सब गजनी हैं, गजनी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुर्द, जो कुर्द हैं, an ethnic group predominantly inhabit the region around. Kurd जनजाति इनमें से किस किस देश में पाई जाती है? कुर्द जनजाति इनमें से किस किस देश में पाई जाती है? कुर्द जनजाति इनमें से किस किस देश में पाई जाती है? आंसर बताओ फिफ्टींथ का। क्या आंसर आ रहा है भाई? हम्म, तो ऋतुपाल का आंसर है सी, रुद्राक्षी का सी, ईशा का ए, सृष्टि का ए, नेहा का ए, आरती का ए। और बाद में ईमानदारी से बताना कि सोलह का आंकड़ा पार हुआ या नहीं हुआ। मैंने बीस में से सोलह का टारगेट दिया है, पार हुआ या नहीं हुआ। यामिनी का ए, राजू का ए।
एक दो तीन, Syria Turkey Yemen, Syria Turkey Yemen, उनके हिसाब से ईरान में कुर्द जनजाति नहीं पाई जाती है, ठीक है, सीरिया में पाई जाती है, टर्की में पाई जाती है। अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, आप कह रहे हो पंद्रह का ए, ए में क्या पड़ रहा है, एक दो तीन ना, सीरिया टर्की ईरान, यमन में नहीं पाई जाती है, ठीक बात है। अब आंसर की अगर हम बात कर लें तो yes A is the right answer. देखो यमन बहुत नीचे हो गया है, ये ऊपर वाले देश हैं सीरिया टर्की और ईरान, यहीं पर पाई जाती है। पूरा अरब क्रॉस करके यमन में तो नहीं जाएगी ना, तो इनमें पाई जाती है बिल्कुल। सीरिया टर्की और ईरान के अंदर कुर्द जनजाति पाई जाती है, यमन में नहीं पाई जाएगी। तो फिफ्टीन का आंसर हो जाएगा ए, फिफ्टीन का आंसर होगा ए। सिक्सटीन क्वेश्चन का आंसर दो, सोलहवें क्वेश्चन का आंसर। नॉर्थ से साउथ अगर हम बढ़ेंगे, नॉर्थ से साउथ बढ़ेंगे तो इन शहरों को सीक्वेंस में लगाओ। नॉर्थ से साउथ अगर हम जाएंगे तो इन शहरों को सीक्वेंस में लगाओ। नॉर्थ टू साउथ इन सिटीज को सीक्वेंस में लगाओ। बगदाद, रियाद, कुवैत और सना। हाँ शिखर सही कह रहे हो। शिखर तुम कहाँ गायब हो आजकल, अंतर ध्यान चल रहे हो है? कौन से शिखर पर हो आजकल शिखर, किस चोटी पर तपस्या चल रही है, तुम एकदम गायब हो। सिक्सटीन क्वेश्चन का आंसर बताओ। आजकल तो meerut के मैदानी इलाकों में दिखाई नहीं दे रहे हो। हम्म, क्या आंसर आ रहा है? B B B B B, सभी का बी आ रहा है। B is the right answer, yes B is the right answer. एक तीन दो चार, एक बगदाद, उसके बाद जो है कुवैत, बगदाद के नीचे कुवैत सिटी, कुवैत सिटी के नीचे अगर हम देखें तो रियाद और उसके नीचे सना। मैप में भी अगर हम एक बार देख लें तो अगर मैं इस मैप में आपको दिखाऊं तो इराक के अंदर बगदाद मिल जाएगा। देखो ये मैं रेड से कर देता हूं, रेड से जो मैंने किया ये हुआ बगदाद, उसके बाद ग्रीन से मैं कर देता हूं कुवैत, उसके नीचे तो उसकी कैपिटल कुवैत सिटी हो गई। उसके बाद जो है रियाद, अब मैं ब्लू से कर देता हूं रियाद सऊदी अरेबिया में ये, और सना जो है किसकी कैपिटल है, यमन की कैपिटल है, तो सना ब्लैक से कर देते हैं ये। तो नॉर्थ टू साउथ ये सीक्वेंस हो गया, बगदाद, कुवैत, रियाद और सना।
नेट की केबल पड़ रही है तो शिखर, मतलब क्लास में तुम तो क्लास में भी नहीं आ रहे हो ना, इसलिए। चलो, मतलब civil academy क्लासरूम में भी नहीं आ रहे हो ना, इसलिए पूछ रहा हूँ मैं कि meerut में भी हो या नहीं हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेवनटीन क्वेश्चन। देखो ये तीन पॉपुलर रेलवेज हैं, इनके सामने लिखा हुआ है कि कहां से कहां तक हैं। आपको ये बताना है कौन सा सही मैच्ड है, कि जो इनके सामने लिखा है ये वहां से वहां तक है भी या कहीं और से कहीं और तक है। ट्रांस साइबेरियन रेलवे लाइन जो है सेंट पीटर्सबर्ग से व्लादिवोस्तोक तक, ट्रांस कैनेडियन लाइन वैंकूवर से Halifax, Australian trans continental railway line Perth से सिडनी। सही मैच कौन कौन से हैं इनमें से? तुम्हें यह भी देखना है कि ये रेलवे लाइन वहां से वहां तक है भी या नहीं। बताओ आंसर दो जल्दी से, इतना क्यों सोच रहे हो भाई, गूगल भी करते हो क्या बीच में? आरती का आंसर भी आ गया, देखो सी दो और तीन, और रुद्राक्षी का बी आ गया है एक और दो, यानी दो तो सबने लिया है। आगे बाकी लोग कुछ बताएंगे? हम्म हम्म क्या आंसर आ रहा है? देखो बच्चों, आंसर होगा इसका डी, तीनों सही मैच्ड हैं। Trans Siberian railway line Saint Petersburg से व्लादिवोस्तोक तक ही है। ट्रांस कैनेडियन लाइन वैंकूवर से हैलीफैक्स ईस्ट में पड़ेगा, वैंकूवर वेस्ट में पड़ेगा, वैंकूवर से हैलीफैक्स तक है। और ट्रांस ऑस्ट्रेलियन लाइन जो है वो पर्थ से वेस्ट में पर्थ पड़ेगा, ईस्ट में सिडनी पड़ेगा, पर्थ से सिडनी तक है। तीनों सही मैच्ड हैं। आंसर होगा डी वन टू और थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिबूती, फिर से अफ्रीका से एक क्वेश्चन आ गया।
जिबूती किन किन वाटर बॉडीज से किन किन वाटर बॉडीज से जुड़ा हुआ है? जिबूती इनमें से कौन कौन सी वाटर बॉडी से जुड़ा हुआ है? Gulf of Aden, Red Sea, Gulf of Suez और पर्शियन गल्फ। जिबूती कौन कौन सी वाटर बॉडी से जुड़ा हुआ है? मेरे मुंह से अफ्रीका निकल गया गलती से। जिबूती कौन कौन से वाटर बॉडीज से जुड़ा हुआ है? एटीन क्वेश्चन का आंसर दो। आरती मॉस्को से स्टार्ट नहीं है, मॉस्को के ऊपर सेंट पीटर्सबर्ग से स्टार्ट है। मॉस्को रास्ते में पड़ता है, पहले मॉस्को से शुरू की थी, उसके बाद इसे सेंट पीटर्सबर्ग तक एक्सटेंड कर दिया गया था। तो मॉस्को के थोड़ा ऊपर सेंट पीटर्सबर्ग है, अब वहां से स्टार्ट होती है ट्रांस साइबेरियन लाइन। ठीक है, चलो मॉस्को रास्ते में पड़ता है। हाँ जी, एटीन का क्या आंसर आ रहा है? रुद्राक्षी का ए, डोरा डोरा का बी, तनु का ए, ईशा का बी, ऋतु का ए, सृष्टि का सी, आरती का बी। देखो बच्चों ऐसा है, पहली बात तो पर्शियन गल्फ तो अफ्रीका के पास ही नहीं पड़ती, पर्शियन गल्फ तो अरेबियन पेनिनसुला और ईरान के बीच में पड़ती है, तो पर्शियन गल्फ तो अफ्रीका के सामने नहीं पड़ती, तो चार वाला ऑप्शन तो वैसे ही कट गया, तो चार वाला ऑप्शन तो कट ही गया, ठीक है, जिसमें भी पर्शियन गल्फ है, तो डी कट चुका है, ठीक है, और सी कट चुका है। अब या तो वन ओनली होगा यानी गल्फ ऑफ एडन, या वन और टू दोनों होंगे, तो बी होगा इसका आंसर। एक और दो दोनों है, गल्फ ऑफ एडन भी पड़ता है और रेड सी भी पड़ता है। देख लो चाहे तो मैप में देखो जिबूती कहाँ है, यहाँ जिबूती है, आ, के उसमें हॉर्न ऑफ अफ्रीका में है, ये रहा जिबूती, ये है रेड सी और ये है गल्फ ऑफ एडन, एडन की खाड़ी, ये है एडन की खाड़ी ये वाली, और ये है रेड सी, और यहाँ पड़ता है जिबूती। जिबूती इन दोनों से जुड़ा हुआ है। और पर्शियन गल्फ तो यहाँ पड़ती है बच्चों, भूल गए, फारस की खाड़ी, फारसी भाषा, पर्शियन लैंग्वेज कहाँ बोली जाती है? ईरान में। ऐसे दिमाग में बैठा होना चाहिए मैप एकदम। Next question, the island of Borneo, Borneo का द्वीप जो है shared by which of the following countries? The island of Borneo is shared by which of the following countries? Borneo के द्वीप पर कौन कौन से देश हैं? बोर्नियो आइलैंड पर कौन कौन से देश हैं?
बोर्नियो आइलैंड पर कौन कौन से देश हैं? स्ट्रेट भी है बबल मंदेब वहां पर, लेकिन लेफ्ट साइड में रेड सी भी और राइट साइड में एडन भी है, रुद्राक्षी, तीनों ही हैं। बबल मंदेब ऑप्शन में कहाँ है? होता तो हम ले लेते उसको भी। 19 का आंसर दो, जो है ही नहीं उसका क्या करें। कौन कौन से देश बोर्नियो आइलैंड पर हैं? जल्दी से आंसर दो। यामिनी का आंसर सी, संजीव का सी, आरती का सी, सभी का सी आ रहा है भाई। जब सबका सी आ रहा है तो मेरा भी सी ही आंसर है। 1, 2 और 3। देखो इंडोनेशिया है, मलेशिया है और ब्रुनेई है, ये तीन देश पड़ते हैं बोर्नियो आइलैंड पर। ये बोर्नियो आइलैंड है, बोर्नियो आइलैंड के अंदर ये पूरा इलाका जो मैंने रेड किया, ये इलाका इंडोनेशिया के पास है, ये इंडोनेशिया का हिस्सा है। मलेशिया आपको लिखा हुआ दिख रहा है और ब्रुनेई, ये मलेशिया है। मैं जो एरिया ब्लू कर रहा हूँ ये मलेशिया हुआ और जो एरिया मैंने ग्रीन किया वो ब्रुनेई हुआ। तो ये तीन कंट्रीज का हिस्सा पड़ता है इस पर, बोर्नियो आइलैंड पर। Next question, the Aral Sea is bordered by which of the following countries? Aral Sea से कौन से देश सीमा बनाते हैं इन तीनों में से? अरल सी के साथ कौन से देश सीमा बनाते हैं? अरल सी के साथ कौन से देश सीमा बनाते हैं? तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान। ये क्वेश्चन बहुत आ चुका है, याद होना चाहिए मैप दिमाग में। हम्म, क्या क्या आंसर आ रहे हैं? सृष्टि का बी, राजू का बी, डोरा डोरा का बी, नेहा का बी, रितु का बी, तनु बी। हम्म, तो B is the right answer. Yes, बिल्कुल सही जवाब, B is the right answer. Uzbekistan और कजाकिस्तान। जरा देख लेते हैं एक बार अरल सी से बॉर्डर कौन बना रहे। देखो ये बच्चों, ये है अरल सी, ये है अरल सी और ये कंट्री है उज्बेकिस्तान, इससे बॉर्डर बना रही है, और ये वाली कंट्री है कजाकिस्तान जो इसके साथ बॉर्डर बना रही है। तो कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के बीच में पड़ती है अरल सी, ठीक है, ध्यान रखना। और इससे जो रिवर निकल रही है उसका नाम है अमू दरिया, ठीक है, ध्यान रखना, क्लियर।
तो ये थे हमारे 20 क्वेश्चन। जरा देखो कि तुम्हारे कौन कौन से क्वेश्चंस ठीक हुए हैं, जरा देखो। इतने में ये बता दूं कि अगर आप डेली करंट अफेयर के नोट्स डाउनलोड करना चाहें तो हमारी वेबसाइट है civil academy dot in, civil academy dot in is our website. इस वेबसाइट से आप जो है डेली इसमें स्टडी मटेरियल सेक्शन में जाकर के डेली करंट अफेयर्स के नोट्स हिंदी और इंग्लिश में अलग अलग पीडीएफ फाइल मिलती हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। फेसबुक पेज को फॉलो करें civil academy के, इस पर डेली जो है पिक्चर फॉर्म के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ या कोई इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपको दिया जाता है, जिससे आपको एक टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हो जाता है, वो हमारे फेसबुक पेज पर आता है। इस Telegram ग्रुप का लिंक आपके पास चैट बॉक्स में है, इससे आप Telegram को जरूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि आज की क्लास या ऐसी और क्लासेस के जो पीडीएफ फाइल है वो Telegram ग्रुप पर मिलती है और सारे नोटिफिकेशंस आते हैं। अगर आप फिजिकली हमारे से मिलना चाहें, हमारी फिजिकल क्लासेस में आना चाहें तो आप इस एड्रेस पर हमसे मिल सकते हैं, आकर के इन नंबरों पर बात कर सकते हैं हमसे। सारे सॉल्यूशंस अवेलेबल हैं, है ना। कितने तरीकों से हम संपर्क साध सकते हैं आप लोगों से, ठीक बात है। तो I hope आपको क्लास पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है, चैनल को, को civil academy को आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा, नहीं किया तो कर लो, Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लो, सेशन को लाइक तो आप लोगों ने कर ही दिया होगा I hope. ठीक है, सेशन में आपको मजा भी आया होगा। ईशा ने कहा सोलह क्रॉस नहीं हुए, डोरा डोरा के चौदह, यामिनी के पंद्रह, ममता रानी के अट्ठारह, वेल्डन ममता, नेहा के अट्ठारह, संजीव के सत्रह, डोरा डोरा के सोलह, आरती के अट्ठारह। अब देखो क्लास में अगर सत्रह अट्ठारह हो रहे हैं तो बाकी के भी अट्ठारह होने चाहिए, बाकी क्यों भूल रहे हैं, है ना। मेरे हिसाब से तो इसमें एक भी गलत नहीं होना चाहिए, सही बताऊँ तो। तुम लोगों की इज्जत रखने के लिए मैंने सोलह रख दिया था, वैसे मेरे हिसाब से तो बीस में से उन्नीस भी नहीं होने चाहिए, इतने इजी क्वेश्चंस थे ये तो टिप्स पर होने चाहिए, बीस में से बीस आने चाहिए, पर तुम्हारे को थोड़ा बेइज्जती सी महसूस ना हो इसलिए मैंने सोलह बोल दिया था। ठीक है, चलो फिर मिलेंगे कल। जो है सीमा मैम मिलेंगी करंट अफेयर की क्लास के साथ साढ़े पाँच बजे कल सीमा मैम की करंट अफेयर की क्लास होगी। मैं एक छोटी सी, मैंने कभी क्लास इलेवेंथ में सरस्वती वंदना लिखी थी, कल जो है वो अपलोड होगी, तो वो भी देख लेना, एक मिनट का एक शॉर्ट होगा मेरा। और परसों मुलाकात करूंगा आप लोगों से। चलिए, परसों मतलब संडे, संडे को रात को मिलेंगे। संडे को हम इंडियन ज्योग्राफी के क्वेश्चंस करेंगे, संडे को इंडियन ज्योग्राफी क्वेश्चंस करेंगे। Aarti, modern history YouTube channel पर आप जाइए, इसी यूट्यूब चैनल में प्लेलिस्ट में जाइए, इंडियन नेशनल मूवमेंट, पूरा का पूरा इंडियन नेशनल मूवमेंट के पचास videos अपलोडेड हैं, सीक्वेंस से पचास videos हैं, देख लीजिए, मैं ही बोल रहा हूं उनमें, आप देखो तो। इसी चैनल में प्लेलिस्ट पे जाइए, थोड़ा नीचे जाना पड़ेगा, इंडियन नेशनल मूवमेंट की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उसमें मैं ही बोल रहा हूं, पचास से ज्यादा videos हैं। चलो, गुड नाइट।